सो स्टूडेंट्स आपके रिज़ल्ट के बारे में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट आई है जो कि मैं आपको अभी बताना चाहता हूँ कि आपका रिज़ल्ट जो है वो किस बेसिस पर बनाया जा सकता है, ठीक है। तो जो इसकी एक स्कीम है, पूरी CBSE ने अपनी एक एवेल्युएशन स्कीम को सुप्रीम कोर्ट में सबमिट किया है और उस स्कीम के अकॉर्डिंग आपका रिज़ल्ट किस बेसिस पर बनेगा उसको आप लोगों के लिए अंडरस्टैंड करना बहुत ही इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो इसमें उन्होंने हमें क्या बताया है कि आपका जो रिज़ल्ट है वो सबसे पहले तो जो आपके स्कूल में प्री बोर्ड या फिर जो भी वहाँ पर यूनिट ये टेस्ट वगैरह हुए होंगे, ठीक है ना, मिड टर्म एग्ज़ाम्स जो भी हुए होंगे, उनकी वो यूज़ करेंगे फोर्टी परसेंट, ठीक है। जो आपके थ्योरी के मार्क्स हैं उनमें से फोर्टी परसेंट मार्क्स उसमें से यूज़ किए जाएंगे। फिर आपका जो क्लास इलेवेंथ का रिज़ल्ट रहा होगा, marks based on the theory component of the final exams, जो आपके क्लास इलेवेंथ के फाइनल एग्ज़ाम्स के मार्क्स होंगे उनको यूज़ किया जाएगा थर्टी परसेंट। फिर आपके क्लास ये टेंथ के जो मार्क्स होंगे, marks based on the average theory component of the best three performing subjects, तो आपके जो होते हैं फाइव मेन सब्जेक्ट्स उनमें से जो आपके थ्री बेस्ट मार्क्स होंगे, जो मतलब हाईएस्ट रहे होंगे उनमें से, ठीक है, थ्री सब्जेक्ट्स के उनकी एवरेज को यूज़ किया जाएगा, वो आपकी यूज़ होगी थर्टी परसेंट। अब देखिए, अगर तो ये स्कीम अप्लाई होती है तो जिन स्टूडेंट्स का अपनी प्रीवियस टू क्लासेस का रिज़ल्ट अच्छा था उनके लिए तो बहुत ही अच्छा है ये, ठीक है। बट जिनका रिज़ल्ट उसमें भी ख़राब था उनको इसके साथ प्रॉब्लम थोड़ी बहुत हो सकती है। बट CBSE बाद में आपको एग्ज़ाम देने का ऑप्शन शायद रखेगी कि जिसको अपने रिज़ल्ट से कोई भी दिक्कत है तो वो बाद में एग्ज़ाम देकर उसे इम्प्रूव कर सकता है, ठीक है। तो बाकी अभी जो भी हंड्रेड परसेंट होगा वो पूरी स्कीम अभी इनकी वेबसाइट पर आएगी। ये अभी उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में सबमिट की है, तो मोस्ट प्रोबेबली यही स्कीम अप्लाई होने वाली है, ठीक है। तो जो वहाँ पर marks of the practical and eternal and internal assessment हैं वो आपके जो स्कूल ने अपलोड किए हैं वही सेम यूज़ किए जाएंगे, ठीक है। And the total marks awarded should be in the consonance of the past performance of the school. और जो स्कूल ने रिकॉर्ड उनको भेजा है वो उनके प्रीवियस ईयर के रिकॉर्ड्स के अकॉर्डिंग ही होना चाहिए। ये पूरी इन्फॉर्मेशन तो ऑलरेडी ही हमने जो इससे पहले एक मैंने आपको वीडियो में बताया था उसमें पूरी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको बताई थी कि ये सब कुछ वहाँ पर यूज़ होने वाला है, ठीक है। तो ये थी आपके लिए एक इम्पोर्टेंट अपडेट, ठीक है। तो अभी हम लोग इस बात का वेट करते हैं कि क्या ये अप्लाई होता है या फिर कुछ और अप्लाई करते हैं, but mostly but most probably यही अप्लाई हो सकती है स्कीम, ठीक है। तो ये अगर आपको ये वीडियो हमारी इन्फॉर्मेटिव लगी है तो प्लीज़ इसे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर शेयर करें एंड चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। Thank you.